नमस्कार दोस्तों, मैं मीनाक्षी अपनी आज की इस वीडियो में लेके आई हूँ ये डिज़ाइन। ये है इसका फ्रंट पार्ट, आगे का हिस्सा, और ये है इसका बैक पार्ट, पीछे का हिस्सा। ये जो डिज़ाइन है, इस डिज़ाइन के लिए हमें 10 के मल्टीपल में फंदों की ज़रूरत होगी। एक फंदा एक्स्ट्रा डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए, और चार होंगे इसमें हमारे एच स्टिच, दो दो एच स्टिच दोनों दोनों तरफ। ये जो पैटर्न है, इसकी जो बैक साइड है, उल्टी तरफ कोई डिज़ाइन नहीं है, उल्टी तरफ के सारे फंदे हमने उल्टे बुनने हैं। ये डिज़ाइन टोटल 12 सिलाई का डिज़ाइन है, छह सिलाई सीधी तरफ से और छह सिलाई उल्टी तरफ से। आज का जो डिज़ाइन है वो हम डालेंगे 25 फंदों के साथ। 10 के मल्टीपल में 20 फंदे, एक फंदा एक्स्ट्रा डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए 21 फंदे और चार होंगे इसमें हमारे एच स्टिच, तो टोटल हो गए 25 फंदे। 25 फंदों के साथ हम जो है अपनी बुनाई के सीधी तरफ है, यहाँ से हम अपना पैटर्न शुरू करेंगे। पहली सिलाई, पहला फंदा एच स्टिच है, बिना बुने उतारेंगे। दूसरा फंदा ये भी एच स्टिच है, इसे हमने सीधा बुनना है और उसके बाद सारे फंदे उल्टे बुनने हैं, लास्ट के दोनों एच स्टिच छोड़ के। ये है हमारे पैटर्न की पहली सिलाई सीधी तरफ से। लास्ट के जो एच स्टिच हैं उनको हमने सीधा बुनना है। सारे फंदे जो बीच में है एच स्टिच के अलावा सारे हमने उल्टे बुनने हैं। ये हैं दोनों हमारे एच स्टिच और ये दोनों एच स्टिच जो है ये सीधे बुने जाएंगे। ये है हमारे पैटर्न की पहली सिलाई। उल्टी तरफ से पहला फंदा जो है हमने बिना बुने उतारना है और उसके बाद सारे फंदे हम उल्टे बुनेंगे। पूरी सिलाई हमारी उल्टी बुनी जाएगी, सारे फंदे हमने उल्टे बुनने हैं। सिर्फ एक एच स्टिच है जिसे हमने बिना बुने उतारना है। उल्टी तरफ के सारे फंदे हम इसी तरह से बुनेंगे। अब आगे हम सीधी तरफ पहला फंदा एच स्टिच है बिना बुने उतारा, दूसरा एच स्टिच सीधा बुना, उसके बाद लास्ट वाले एच स्टिच छोड़ के सारे फंदे हमने उल्टे बुनने हैं। मतलब कि पैटर्न की पहली दो सिलाई है वो बिल्कुल सेम है, जिस तरह से हमने पहले सीधी सिलाई डाली है उसी तरह से हम अपनी दूसरी सीधी सिलाई डालेंगे। सारे फंदे हमने उल्टे बुनने हैं बीच वाले, और दोनों तरफ के एच स्टिच जो है वो सीधे बुने जाएंगे। पहला एच स्टिच चाहे वो सीधी तरफ है चाहे उल्टी तरफ है, पहला फंदा जो है हमारा एच स्टिच उसे हमने बिना बुने उतारना है। ये आगे हमारे एच स्टिच ये दोनों हमने सीधे बुनने हैं। तो ये होगी हमारे पैटर्न की दूसरी सीधी सिलाई। उल्टी तरफ से पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे और उसके बाद सारे फंदे हमने उल्टे बुनने। हम अपने डिजाइन की अगली सिलाई पे पहला फंदा एच स्टिच है बिना बुने उतारा, दूसरा एच स्टिच सीधा बुना।
ऊन को अपनी तरफ़ किया, एक फंदा उल्टा बुना। एक फंदा उल्टा बुनने के बाद ऊन हमारी तरफ़ है, हमने जो अगला फंदा सीधा बुनना है, उसे ऊन अपनी तरफ़ रख के ही बुनना है ताकि यहाँ पे हमें एक नया फंदा मिले। एक फंदा सीधा, दूसरा फंदा सीधा और तीसरा फंदा सीधा। यहाँ पे ये जो है हमारा एक नया फंदा बना। तो यहाँ पे हमने एक नया फंदा बनाया, उसके बाद तीन फंदे सीधे बुने एक एक करके। उनको अपनी तरफ़ किया, तीन फंदे इकट्ठे बुने उल्टे। ये हो गए हमारे तीन फंदे हमने इकट्ठे बुने। उनको पीछे किया, तीन फंदे सीधे बुने, एक, दो और ये तीन। ऊन को सिलाई के ऊपर लपेटा, एक फंदा उल्टा बुना, उनको अपनी तरफ़ ही रखा, तीन फंदे सीधे बुने, एक, दो और ये तीन। ऊन को अपनी तरफ़ किया, तीन फंदे इकट्ठे बुने उल्टे। ऊन को पीछे किया, तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। ऊन को सिलाई के ऊपर लपेटा, एक फंदा उल्टा और लास्ट के दोनों एच स्टिच सीधे। ये होगी हमारे पैटर्न की सीधी सिलाई। तीसरी सीधी सिलाई। यहाँ पे यहाँ पे एक चीज मैं बताना चाहूँगी कि जब भी हम उल्टा फंदा बुनने के बाद ऊन को अपनी तरफ़ करके सीधा फंदा बनाते बुनते हैं तो एक फंदा नया बनता है। अब आगे हम अपने पैटर्न के उल्टी तरफ़ पहला फंदा बिना बुने उतारा और बाकी के सारे फंदे उल्टे बुने। अब आगे हम अपनी अगली सीधी सिलाई पे पहला फंदा बिना बुने उतारा, दूसरा फंदा सीधा बुना। ऊन को अपनी तरफ़ किया। पिछली बार यहाँ हमने एक फंदा उल्टा बुना था, अब यहाँ हम दो फंदे उल्टे बुनेंगे। एक फंदा उल्टा और ये दूसरा फंदा उल्टा। अब इसे हमने उल्टा बुना है, ऊन को अपनी तरफ़ ही रखेंगे। अब बीच में पिछली बार हमने तीन फंदे सीधे बुने थे, अब यहाँ दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक और ये दो। दो फंदे सीधे बुनने के बाद ऊन को अपनी तरफ़ किया, तीन फंदे इकट्ठे बुने। ऊन को पीछे किया, दो फंदे सीधे, एक और ये दो। ऊन को सिलाई के ऊपर लपेटा। अब बीच में हमारे पास तीन फंदे उल्टे होंगे, एक, दो और ये तीन। तीन फंदे उल्टे, उनको अपनी तरफ़ ही रखा, दो फंदे सीधे, एक और ये दो। उनको अपनी तरफ़ किया, तीन फंदे उल्टे, उनको पीछे किया, दो फंदे सीधे, एक और ये दो। उनको सिलाई के ऊपर लपेटा, दो फंदे उल्टे।
लास्ट के दोनों एच स्टिच सीधे। पिछली सिलाई में एच स्टिच के साथ एक फंदा उल्टा था, दूसरी सिलाई में जो है उस, उससे जो अगली सिलाई है उसमें यहाँ पे दो फंदे उल्टे हो गए। और बीच में जो सीधे फंदे थे वो हमारे घटते जाएँगे और बीच वाले जो उल्टे फंदे हैं या साइडों पे उल्टे फंदे हैं वो बढ़ते जाएँगे। अब यहाँ पे पिछली सिलाई में तीन तीन फंदे सीधे थे दोनों तरफ़ और अब यहाँ पे दो दो फंदे सीधे हैं दोनों तरफ़ और बीच में तीन फंदे जो इकट्ठे बुने हैं वो उसी तरह से ही बुने जाएँगे। उल्टी सिलाई में पहला फंदा बिना बुने उतारा, बाकी के सारे फंदे उल्टे बुने जाएँगे। अब आगे हम अपनी अगली सीधी सिलाई पे पहला फंदा एच स्टिच बिना बुने उतारा, दूसरा फंदा सीधा बुना। अब यहाँ पे तीन फंदे हमने उल्टे बुनने हैं, उनको अपनी तरफ़ किया, एक, दो और ये तीन। तीन फंदे उल्टे बुने, उनको अपनी तरफ़ ही रखा, एक फंदा सीधा बुना, उनको अपनी तरफ़ किया, तीन फंदे इकट्ठे उल्टे बुने, उनको पीछे किया, एक फंदा सीधा बुना, उनको सिलाई के ऊपर लपेटा। अब यहाँ पे बीच में हमारे पास जो है पाँच फंदे उल्टे बुने जाएँगे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। जब हमने ये जाली वाला पैटर्न शुरू किया था तो बीच में पहली सिलाई जो जाली वाले पैटर्न की थी उसमें एक फंदा था बीच में उल्टा, दूसरी सिलाई में तीन फंदे उल्टे थे और तीसरी सिलाई जो है इसमें हमारे पाँच फंदे उल्टे आएँगे। उनको अपनी तरफ़ ही रखेंगे, एक फंदा सीधा बुना, उनको अपनी तरफ़ किया, तीन फंदे उल्टे बुने, उनको पीछे किया, एक फंदा सीधा बुना, उनको सिलाई के ऊपर लपेटा और साइड पे ये तीन फंदे उल्टे। मतलब कि जो हमारा पैटर्न है, बीच में जो फंदे हैं हमारे इस बार, जब हमने स्टार्ट किया था तो साइडों पे एक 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 फंदा था, बीच में भी एक फंदा था। उसके बाद जैसे जैसे हमने ये जाली हमारी बढ़ती जाएगी, यहाँ पे जो होगा पहले एक फंदा है, फिर दो फंदे होंगे, फिर तीन फंदे होंगे और लास्ट में चार फंदे होंगे। जो बीच वाले फंदे हैं उसमें होंगे पहले एक फंदा, फिर तीन फंदे, फिर पाँच फंदे, फिर सात फंदे, क्योंकि यहाँ पे जो है दोनों तरफ़ जाली है, साइडों में एक एक तरफ़ जाली है। लास्ट के दोनों एच स्टिच सीधे। उल्टी तरफ़ पहला फंदा बिना बुने उतारा और बाकी के सारे फंदे उल्टे बुने जाएँगे। अब आगे हम अपने पैटर्न की लास्ट सीधी सिलाई पे पहला फंदा बिना बुने उतारा, दूसरा फंदा सीधा बुना, उसके बाद उनको अपनी तरफ़ किया। अब इस बार हमने चार फंदे उल्टे बुनने हैं। एक, दो, तीन और ये चार। ऊन को अपनी तरफ़ ही रख, ऊन को अब हम अपनी तरफ़ नहीं रखेंगे, इसको हमने लपेटना है क्योंकि ये फंदे भी हमने उल्टे बुनने हैं। तो अभी ये फंदा उल्टा बुना, ऊन हमारी तरफ़ ही है, इसको सिलाई के ऊपर लपेटा, तीन फंदे इकट्ठे बुने। अब इसको फिर सिलाई के ऊपर लपेटा और बीच में हमारे हो जाएँगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। सात फंदे उल्टे, ऊन को सिलाई के ऊपर लपेटा, ये तीनों फंदे इकट्ठे जो हैं बुने जाएँगे, उनको फिर सिलाई के ऊपर लपेटा और ये चार फंदे उल्टे। एक, दो, तीन और ये चार। लास्ट के दोनों एच स्टिच सीधे बुने जाएँगे। अब आगे उल्टी तरफ़ पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे, बाकी के सारे फंदे उल्टे बुनेंगे। तो इस तरह से ये बारह सिलाई छह सीधी तरफ़ से, छह उल्टी तरफ़ से बार बार दोहराते हुए हम अपने पैटर्न को पूरा करेंगे। इसमें अगर जो है दस के मल्टीपल में हमें फंदों की ज़रूरत होती है इसके लिए एक फंदा एक्स्ट्रा। अगर जो कोई भी प्रोजेक्ट जिसमें आप ये डिज़ाइन डाल रहे हो उसके फंदे आपको कम या ज़्यादा चाहिए तो आप जितने फंदे दस के मल्टीपल में होंगे उनका पैटर्न बनाइए और साइड पे जो फंदे एक्स्ट्रा हैं उनको उल्टे उल्टे करके भी डाल सकते हो, ताकि जो है ना तो फंदे हमें घटाने या बढ़ाने पड़े और हमारा जो है पैटर्न भी ठीक से आए। ये जो बारह सिलाई के बाद ये जो पैटर्न है हमारा, इसे हम बॉर्डर में भी यूज़ कर सकते हैं। उसके लिए यहाँ पे मैंने ये बारह सिलाई जो है पैटर्न की वो डाल रखी है। ये बारह सिलाई मैंने पैटर्न की डाल रखी है। अगर मुझे इसको बॉर्डर के लिए यूज़ करना होगा तो उसके बाद मैं ये जो दो गार्टर स्टिच रोज हैं इनको दोबारा डालूँगी। ये जो दो गार्टर स्टिच रोज हैं ये आ, हमारे पैटर्न का हिस्सा है, क्योंकि इन्हीं को साथ में मिला के हमारा जो पैटर्न है वो बारह सिलाई का बनता है, छह सीधी तरफ़ से और छह उल्टी तरफ़ से। अगर मुझे इसे बॉर्डर के लिए यूज़ करना होगा तो बारह सिलाई के बाद मैं यहाँ ऊपर दो गार्टर स्टिच रोज और बुनूँगी, ताकि मैं अपना जो ये पैटर्न है इसको एज अ बॉर्डर बॉर्डर की तरह स्वेटर में, कार्डिगन में या फिर किसी भी बच्चों की फ्रॉक वगैरह में इसको यूज़ कर सकूँ। तो इसी तरह से जो है बारह सिलाई दोहराते हुए हम अपना पैटर्न जो है उसको पूरा करेंगे।